हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में UP board class 10th english का क्वेश्चन पेपर 817 hl आप लोगों के समक्ष बिल्कुल सटीक आंसर के साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आइए साथियों देखते हैं। पार्ट ए में आपसे 20 एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पूछे हैं, जिनके शुरुआती तीन क्वेश्चन के आंसर आपको इस पैराग्राफ के आधार पर देने हैं। तो पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा है, what surrounded the temple which was held in a green park. तो साथियों अगर आप इस पैसेज को पढ़ेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंगो ट्रीज, ठीक है। तो आपका आंसर सही क्या होगा इसमें, डी ऑप्शन, ठीक है, मैंगो ट्रीज। उसके बाद आपसे पूछ रहा है कि जो ग्रीन और पीसफुल है यह किसे सजेस्ट करते हैं, तो ये कॉशी एटमॉस्फेयर यानी कि कंफर्टेबल जो वातावरण होता है उसे। यहाँ आपसे पूछा है सिटी का अपोजिट यानी कि एंटोनियम्स। तो साथियों ये देख सकते हैं आप कंट्री, तो कौन सा ऑप्शन सही है, तो आप कहेंगे फर्स्ट ऑप्शन ही बिल्कुल सही है। आइए उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस को। क्वेश्चन नंबर 4 जिसमें आपसे कह रहा है Priya had finished her lunch before the bell. तो साथियों बिफोर से पहले वाले क्लॉज को आप पास्ट परफेक्ट में बनाते हैं और आने वाले क्लॉज को पास्ट इंडेफिनिट में, तो यहाँ डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। People who watch and listen to speech are called, तो उसे हम क्या कहते हैं, लिसनर्स कहते हैं। क्या कहते हैं, लिसनर्स, यानी कि श्रोता, अच्छा सुन सकते हैं और देख भी सकते हैं, तो ऑडियंस कहेंगे। डी ऑप्शन इसमें सही होगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें ये आपको रीऑर्डरिंग करना है, तो यहाँ देखिए सबसे पहले देखें तो इंट्रोगेटिव वर्ड है तो शुरुआत उसी से होगी, है, लेकिन यहाँ कंजंक्शन की तरह है, तो दिस इज द प्लेस, यह वही स्थान है वेयर आई वॉज बॉर्न, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। यह वही स्थान है जहाँ मैं पैदा हुआ था, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। यहाँ आपसे पूछा है कौन सा मिसस्पेल्ड है, तो बताइएगा। उसके बाद यहाँ अंकित इज बरीड, तो साथियों इसमें अबाउट का प्रयोग आप करेंगे, किसका प्रयोग करेंगे, अबाउट का, बरीड के साथ अबाउट का प्रयोग करते हैं हम प्रीपोजिशन के रूप में, फिक्स प्रपोजिशन है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 और 10 का आंसर आपको इसके आधार पर देना है। तो यहाँ पूछा है the postman sobbed to his boss, क्या दिखाया था, तो आप यहाँ देखेंगे जो दिखाता है क्या, एक लेटर को, तो आपका आंसर क्या होगा यहाँ देखो ये देख सकते हैं सोब्ड हिम द लेटर, तो ऑप्शन नंबर यहाँ डी आपका बिल्कुल सही है। उसके बाद द पोस्ट मास्टर वॉज कैसा था, तो आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है एमिएबल, एमिएबल और क्या, एमिएबल और एमिएबल फेलो, जो जॉली था एक तरीके से। उसके बाद आइए क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। ये है आपका क्वेश्चन नंबर 11 जिसमें कह रहा है baking was indeed a profitable profession था, डी ऑप्शन इसमें सही होगा। आ, Buddha Dharma a Buddhist cut off his eyesight because, क्यों काट ली थी उसने, क्योंकि वह ही फेल्ट स्लीपी ड्यूरिंग मेडिटेशन, जो ध-, आ, ध्यान मग्न होता था तो वह निंद्रा को महसूस करता था। For the first 24 hours miserable, तो यह फ्रेंडली हो जाएगा साथियों। उसके बाद आइए ये आपकी फॉग पोयम है, यहाँ पूछ रहा है how does the fog come, कैसे आता है, तो लाइक लिटिल cat, एक छोटी आ, किसकी तरह है? बिल्ली की तरह, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर कितना है आपका? फिफ्टीन। तो ये है आपका question number fifteen, what does it refer in the poem. It कैसे रेफर कर रहा है? तो ये फॉग को कर रहा है साथियों, कोहरे के लिए यूज किया गया है। What was Tricki's only fault, क्या थी उसकी एकमात्र गलती? तो वह ग्रीड यानी कि लालची था। Who came with a small bundle of notes one evening, कौन आया था? तो अनिल आया था, ठीक है। उसके बाद what was the real name of Bholi, क्या था इसका नाम? सुलेखा था। उसके बाद I will not have such a mean greed and contemptible coward as my, किसके रूप में? भोली चैप्टर से लिया है तो हस्बैंड के रूप में। कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका? ए ऑप्शन सही होगा। ये पूछ रहा है लाइब्रेरी के बारे में, तो बताइएगा क्या आंसर होगा। आइए आगे देखते हैं। ये है आपका पार्ट बी, इसके आपको अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद आपको इसके आंसर्स मेंशन करने हैं। तो what is important for teachers and educators, तो इसमें आप आसानी से देखें तो आपको मिल ही जाएगा। उसके बाद आगे देखते हैं हम, लेटर आपको लिखना है, डिसएडवांटेज, या आप एक रिपोर्ट लिखेंगे यहाँ, लेकिन यहाँ आप आर्टिकल लिखेंगे तो आप विजिट अ जू, ये ज़्यादा बेहतर है। आइए उसके बाद आगे देखते हैं ग्रामर पोर्शन में आपको पहले को इनडायरेक्ट में बदलना है, तो आप लिखेंगे Sheila asked Rohit, Sheila asked Rohit. उसके बाद इफ कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह पर यू को रोहित से चेंज करेंगे तो ही हो जाएगा, डू हटेगा तो wanted to continue his studies. मिलाइए, Sheila asked Rohit if he wanted to continue his studies. उसके बाद इसे आपको पैसे में बदलना है तो आप लिखेंगे will, will the class, will the class. उसके बाद not be, not be attended, ठीक है, थर्ड फॉर्म लिख दीजिए बाय यू, क्वेश्चन मार्क। आगे देखिए पंचुएट करना है तो आप यहाँ लिखेंगे the boy, the boy said, the boy said, comma inverted commas, sir, यहाँ कॉमा लगाएंगे, मे आई आपका हमेशा कैपिटल लिखा जाता है, कम इन, ये कमी लिखा है तो कमी लिखिए क्वेश्चन मार्क, ठीक है, सर मे आई कम, वैसे इन होना चाहिए था। ये आपको ट्रांसलेट करना है तो आसानी से कर सकते हैं, बहुत ईजी है। उसके बाद ये क्वेश्चंस हैं, आइए देखते हैं आगे कैसा गया, टोटल क्या स्कोर रहा आप अवश्य बताएं। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा था, इंपॉर्टेंट भी था और आया हुआ है। कब तक उसे समस्या नहीं हुई थी, जब तक वह अपने पिता और अपने कबीले की आज्ञा का पालन करता रहा तब तक। ये अच्छा क्वेश्चन था आपका, आया हुआ है, या फिर ये लिख सकते थे आप क्यों रिप्लाई दिया था उसने। ये पोयम लिखनी है आपको और ये सेंट्रल आइडिया आप लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये आपका सप्लीमेंट्री से है। उसके बाद में ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था जो आपका यूपी एमएसपी पे भी दिया था, तो ये आया होगा। कैसा रहा टोटल कमेंट करके अवश्य बताएं।